साल की शुरुवात में हर बात कर ली लेकिन सबसे जरूरी जानकारी तो रही गई वो आपकी सबसे बड़ी प्रॉपर्टी से जुड़ी वी है वो है आपके बच्चे आपके बच्चे आपकी संतान कैसी होनी चाहिए आपके संतान का future कैसा होगा? वो आगे क्या करेगी? उस पर कोई संकर्ट तो नहीं आएगा ये आज बताऊंगे आज आपके संतान से करियर से जुड़ी बातचीत होगी मूलांग से आप अपनी संतान और खुट का करियर भी जान सकते हैं आज संतान रेखा की बात भी होगी आपकी हतेली पर संतान का संकेत है या नहीं आज जान लेंगे साथी संतान दिलाने वाले उपाई भी होगे आपकी संतान को हर तरफ से खुशाल बनाने वाली जानकारी भी होगी और आपको ये भी बताऊंगी कि आपकी संतान काना जैसी चंचल और हुश्यार कैसे बनेगी आज साल का पहला संतान स्पेशल कर रही हूँ तो क्यों ना आपको पांचों माहा उपाई भी बच्चों से जुड़े भी बताऊ तो शो की शिरुवात करने से पहले आपको सबसे पहले आज का पहला माहा उपाई क्या है ये बताती हूँ क्या शनी से आपका बच्चा परिशान है बच्चे के सिर से तीन बार अंटी क्लॉकवाईज उड़त की दाल के चार बड़े बनाकर साटरड़े को सुबह का हुओं को खिला दीजे साथ साटरड़े स्तक्यों पाई कीजे सारे दोश खत्म हो जाएंगे मुझे पता है कि जिसकी संतान है वो संतान स्पेशल चाव से देखेंगे लेकिन जिनके घर संतान नहीं है वो परिशान ही रहेंगे मैं आपको परिशान नहीं देख सकती हूँ इसलिए जोदिश में जो भी संतान होने से जोड़ी जानकारी है वो आपको दिये देती हूँ उपर वाले ने चाहा तो आपके घर किलकारी जरूर गुंचेगी मैं आप ये हतेली पर संतान की रेखा दिखाती हूँ, गौर से देखे समुद्र शास्तर में बताया गया है कि हतेली में सबसे छोटी उंगली के नीचे दिखने वाली खड़ी रेखाएं और अंगूठे के नीचे शुकर परवत के पास जो भी छोटी रेखाएं, कौनसी पोजिशन? ये और इधर एक लाइन होती है गूठे के ये ये जो रेखाएं हैं ये संतान के रूप में देखी जाती हैं हलकी रेखाओं का मतलब ये भी होता है कि ये संतान कुछ कमजोर हो सकती है जिनकी हथेली में बुध परवत जादा उभरावा हो और संतान रेका स्पष्ट होती है ये उभरावा हो और ये बिल्कुल क्लियर होती है ऐसे लोगों के चार पुत्र तीन कन्याय संतान होने की संभावना रहती है मतलब ये शास्त्रों में लिखा गया है अब आज के टाइम में साथ बच्चे करता कौन है ऐसे व्यक्तियों के बच्चे संसकारी और गुर्वान होते हैं जिनकी हथेली में शुक्र परवत के नीचे यानि कि अंगूठे के नीचे का भाग जादा उभरा होता है ये पार्ट जादा उप्रावा होता है उनके संतान होने की संभावना अच्छी रहती है जिनकी हथेली में कोई एक संतान रेखा जादा स्पष्ट और साफ होती है उन्हें किसी एक संतान से विशेश लगाव होता है या सुख मिलता है अगर किसी पुरुष की हतेली में संतान रेखा स्पष्ट नहीं है परिशान होने की ज़रत नहीं है ऐसे व्यक्तियों को अपनी पत्नी की हतेली में संतान रेखा देखनी चाहिए माना जाता है कि संतान रेखा पुरुशों से जादा स्ती के हाथ में जादा स्पष्ट होती है क्योंकि संतान को जनती भी तो वही है अब आपके बच्चे के फ्यूचर से जुड़ी खास जानकारी आपको देती हूँ आप बच्चे की हैंड राइटिंग देखकर उसका फ्यूचर बता सकते हैं अगर आपके बच्चे की बेसिक हैंड राइटिंग में मेरे बताय बदलाव करेंगे तो उसका करियर रफ्तार से आगे बढ़ेगा उसकी handwriting से आपको ये संकेत भी मिल जाएंगे कि बच्चा बड़ा होकर क्या बनेगा देखे अगर आपके बच्चे की handwriting जो है वो बहुत जादा clear नहीं है जैसे वो लिखता है तो आपको समझ नहीं आएगा ना क्या लिखा है अगर बच्चे के handwriting में clarity कम है और बच्चा अपने senior studies पर मतलब अपनी forward education पर नहीं पहुचा है तो ऐसे में बच्चे को clarity कम रहती है कि मुझे आगे life में क्या करना है बच्चे की handwriting जितनी जादा clear रहेगी उतना जादा अच्छा रहेगा अब कुछ बच्चे जो हैं वो ऐसे लिखते हैं और कुछ बच्चे ऐसे लिखते हैं आपका बच्चा जितना alphabets को जोड़ जोड़ कर लिखता है उतना जादा आपके बच्चे को जुड़ा रहना पसंद आता है आपका बच्चा जितना अपने alphabets को अलग-अलग gap करके लिखता है उतने बच्चे की intuition strong बनती है अगर आपके बच्चे के words में gap जो है ये कम होता है तो ऐसे बच्चों को हमेशा father की, mother की, लोगों की support की जरूरत रहती है इन्हें साथ साथ जुड़ के रहना, hugging, touching बहुत ज़्यादा पसंद होती है और जो बच्चे अपने दो words के बीच में इतना gap रखते हैं कि एक alphabet और आ जाए मतलब gap जो है, वो medium या उससे थोड़ा ज़्यादा होता है, ऐसे बच्चों को अपनी space चाहिए इन्हें अकेले में पढ़ना है, bedroom में बैटना है, अपने गाने अकेले सुनने है इन्हें अपनी space भी बहुत ज़्यादा पसंद होती है जिन बच्चों की handwriting बार बार बदलती रहती है, ऐसे बच्चों का mind जो है पूरी तरह से stable नहीं हो पाता अगर आपका बच्चे आपने eye के ओपर dot goal बनाता है, तो ऐसे बच्चे बहुत ज़्यादा emotional होते है अगर dot जो है, यह आगे की तरफ होती है, ऐसे बच्चे future के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते है eye की dot pass और उपर होती है, तो यह current situations के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते है और अगर eye की dot इस तरह से हो जाती है, तो ऐसे बच्चे जल्दी irritate हो जाते है और अगर eye की dot ही नहीं होती है, there is no dot, कुछ नहीं होता, तो ऐसे बच्चों की life में goal missing होता है प्लीज चेक आपके बच्चे की handwriting क्या कहती है अब हम जानेंगे बच्चों से जुड़ावा आज का दूसरा महाउपाई क्या है सवाल ये है कि क्या आपके बच्चे को नजर लग गई है नमक राई, प्यास के छिलके, साबुत लाल मिर्च और लसुन लेकर अंगारे पर डाल दे आपके बच्चे को लगी नजर दूर होने लगेगी बच्चे की ऐसी किलकारी दुनिया में सबसे ज़्यादा खुशी देती है मैं ये नहीं चाहती कि आपके बच्चे तंदुरस्त हो, सक्सेस्फुल बने, आगे जाएं लेकिन मुझे पता है कि जिस घर में बेबी नहीं होते, वहां कितनी दिक्कत होती है संतान ना होना या संतान में देरी, कितने सवाल मेरे पास रोज आते हैं इमेल तो इतने एमोशनल होते हैं कि आपको क्या बताओ देखिए संतान क्यों नहीं हो रही, इसके लिए डॉक्टर की सला जरूर लीजिए लेकिन आप साथ में कुछ अचुक उपाय कर सकते हैं संतान प्राप्ती के अचुक उपाय जाने है संतान प्राप्ती के लिए पती पतनी दोनों को किसी जोतरलिंग की यात्रा करनी चाहिए और वहाँ सर पूजन करवाना चाहिए इस काम को करने से संतान दोश समाप्त होता है संतान हुने में बाधा आ रही हो तो लाल गाय और बच्छड़े की सेवा करने चाहिए लाल या ब्राउन डॉग पालना भी शुब रहता है अगर शादी में दस या बारा वर्ष बाद भी संतान ना हो तो मदार की जड़ को शुक्रवार को उखाल ले उसे कमर में बानने से संतान योग बनते हैं जब गर्भ धारन हो गया तो चांदी की एक बांसुरी बनाकर रादा कृशन के मंदिर में पती पतनी दोनों थरस्दे के दिन चड़ाएं तो संतान के आने का दर्वाजा खुलने लगता है अगर बच्चे ना हो या बार बार मिस्कैरज हो जाता हो तो डॉक्टर को जरूर दिखाते रहें लेकिन साथ ही मंगलवार के दिन मिट्टी की हांडी में शेहद भर कर शंचान में दबाएं संतान प्राप्ती के लिए इन में से किसी भी मंत्र का रेगुलरली एक माला का डेली जाप करें मेरे दर्शक कहते हैं कि मंत्र और औराम से पढ़ूं ताकि एक एक शब्द पढ़ूं आराम से जान लीजे कोई जल्दी नहीं है ओम नमो भगवते जगत प्रस्तुते नमः तूसरा मंत्र ओम क्लीम गोपाल वेश घाटाए वासु देवाए हुंफट स्वाहा माब आपको बच्चे की करियर की सबसे ज़ादा चिंता होती है और आपकी ये चिंता जायज भी है लेकिन आपको सही से पता नहीं होगा कि आपका बच्चा क्या बनने वाला है आपकी ये दिक्कत आज मैं दूर कर देती हूँ आज मैं आपको मूलांग के हिसाब से बच्चे का करियर चुनने का तरीका बताने जा रही हूँ सबसे पहले जाने आपको आपके बच्चे का मूलांग कैसे पता चलेगा अगर आपके बच्चे का मूलांग है यानि की बर्डे 1st, 10th, 19th या 28 तारीक को है तो आपका बच्चा सरकारी काम मेडिकल पॉलिटिक्स में जा सकता है सूर्य की पूजा से बच्चे का करियर जादा अच्छा रहेगा ब्राइट होगा अगर आपके बच्चे का मूलांग 2 है तो उसका बर्डे होगा 2, 11, 20 या 29 तारीक को आपका बच्चा आठ, फिल्म, मेडिकल, नेवी, टीचिंग या होटेल लाइन में सफलता प्राप्त करेगा आपके संतान को करियर में सफलता के लिए आपको शिवजी की पूजा करनी जाहिए अगर आपका बेटा या बेटी का मूलांग 3 है तो बर्डे होगा 3rd, 12, 21st या 30th को ऐसे केस में आपका बेटा या बेटी एजुकेशन, धर्म, कानून, वकील या जज़ में सफलता प्राप्त कर सकता है आपके बच्चे को करियर में सफलता के लिए श्री हरी विश्णु जी की पूजा करनी चाहिए अगर आपके बच्चे का मूलांग 4 है तो बर्डे होगा 4th, 13th, 22nd या 31st of any month ऐसी स्थिती में आपका बच्चा Computer, Electrical, Electronics, जोतिश और Marketing की फील्ड में अच्छा कर सकता है लेकिन बच्चे को लगातार शिवजी की उपासना करनी होगी अब बात उनके बच्चों की करते हैं जिनका मूलांग है 5 मतलब बर्डे 5, 14 या 23 तारीक को होता है ऐसे बच्चे Banking, Finance, Marketing, Commerce में बहुत आगे जाते हैं लेकिन आप इन्हें गनपती जी के आरादना जरूर कराएं अभी तो मैंने सिर्फ 5 मूलांग तक की बात करी है 6, 7, 8, 9 मूलांग वाले बच्चों का कारियर बताना बाकी है आगे बताऊंगी इसी शो पर कुछ दिर बाद लेकिन अभी एक और खास बात सवाल ये है कि क्या बच्चे को पढ़ाई में अच्छे नंबर नहीं मिलते हैं किसी जो बच्चा चल फिर नहीं पाता है या हैंडीकाप है दिव्यांग बच्चे लड़के या लड़की को अपना बच्चा मानते वे अपना बेटा या बेटी मानते वे बुक्स का दान करें, फीस भरें, जो आप कर सकते हैं, कपड़े, फीस, जो भी आप दे सकते हैं, उसकी देकर मदद करें आपके बच्चे को इसका फाइडा मिलेगा आपके संतान का भला तब होगा जब उसकी नौकरी लगेगी और अच्छी नौकरी लगेगी लेकिन ये कैसे होगा आपको कुछ उपाई करने होंगे वो कौन से हैं आईए जानते हैं अगर study room सही direction में हो तो इससे बच्चे की पढ़ाई पर भी असर पड़ता है वो जितनी चाहे मेहनत कर ले लेकिन बास्तो दोश की वज़र से मेहनत के जितने नतीजे नहीं मिलते हैं वो आपको अटकाते हैं इसलिए बच्चे के पढ़ने के लिए study room की दिशा का बहुत ध्यान रखना चाहिए बच्चों को पढ़ने का कमरा north, east या north इस दिशा में रखना चाहिए पढ़ाई करते समय चेहरा पूर्व या उत्तर दिशा की ओर रहना चाहिए बच्च्रूम के पास पढ़ने का कमरा कभी भी नहीं होना चाहिए पढ़ाई के लिए कमरे में किताबों का राय क्याल मारी east या north की डारेक्शन में होनी चाहिए अगर जगा की कमी की वज़त से बेडरूम में पढ़ाई करनी हो तो पढ़ने वाले मेज, लाइब्रेरी और राक पश्चिम या दक्षन दिशा में या south west डारेक्शन में हो लेकिन पढ़ते समय चेहरा पूर्व या उत्तर दिशा में ही हो ड्राइंग रूम में पढ़ाई करने वालों को अपनी टेबल, कुरसी, इशान, उत्तर या north west कोने में ही रखना जरूरी है जबकि राक पश्चिम या दक्षन दिशा में रखना चाहिए मेस पर टेबल लाम्प हमेशा south east direction में रखना चाहिए competition की तैयारी कर रहे students को east direction में ही पढ़ाई की जगा बनानी चाहिए medical, law, technical, computer जैसे शेतरों से जुड़े बच्चों को अपनी पढ़ाई का कमरा दक्षन दिशा में रखना चाहिए account, sangeet, guyan, bank, management की तैयारी करने वालों को पढ़ाई के लिए north direction चुड़नी चाहिए जबकि research, literature, history, इतिहास, दर्शन शास्त्र और दूसरे गंबीर सब्जेक्ट की तैयारी करने वालों को west direction में अपने लिए पढ़ाई का कमरा रखना चाहिए वास्तु के मुताबिक पढ़ाई का कमरा सैट होना चाहिए इससे मानसिक तोर पर शांत्थी मिलती है अपने लक्ष को प्राप्त करने में सफलता मिलती है पढ़ाई करने वाले बच्चों और युवाओं को पश्चन दिशा की और सिर करके सोना चाहिए पढ़ने की मेज पर उतर या पूर या इशान के कोण में भगवान सरस्वती, हनुमान जी या गणीज जी अपने ईश देवी देवता का चित्र लगाना अच्छा रहता है पढ़ाई से पहले उन्हें प्रणाम करके करन बैटने शुब होता है पढ़ाई के कमरे में दिवारों पर हलका पीला, हलका गुलाबी, हलका हरा रंगों तो बुद्धी, ग्यान और स्फूर्ती में या दाश में बढ़ात्री होने लगती है जिस कमरे या स्थान पर पढ़ाई के लिए इस्तमाल किया जाता है वहाँ पर शराब, नौन विच, नशीली चीजों का सेवन या कोई दूसरी गलत काम को कभी नहीं करना चाहिए नहीं तो बुद्धी खराब हो जाती है पढ़ाई करते समय मन एकागर रहे, इसके लिए कमरे में गुलाब या चंदन की धूब बती या अगर बती जलाना अच्छा रहता है पढ़ने वाली मेज को दिवार से सटा कर रखना वास्तु दोश माना जाता है सोने के बिस्तर पर बैठ कर या लेट कर पढ़ाई करना भी सही नहीं है पढ़ने वाले मेज पर गलोब या तांबे का पिरमिड रखने से भी पढ़ने में मन लगता है और पॉजिटिव एनरजी भर जाती है अब हम जानेंगे बच्चों से जुड़ावा आज का चौथा माहा उपाई क्या है चौथे माहा उपाई का सवाल ये है कि क्या बच्चा बार बार लेसन भूल जाता है बच्चों को हर रोज एक आवले का मुरब्बा खाने के लिए देजिए आपका बच्चा अगर डेली आवला खाता है और उपर से दूद पिएगा तो गुस्सा भी कम होगा और पढ़ाई में ध्यान भी लगेगा लेकिन उधर बच्चों को कोई बिमारी ना हो इसलिए डॉक्टर से सला जरूर ले लेने चीए संतान होने से पहले का समय भी बहुत एहम होता है वो प्रेगनेंसी का वक्त होता है इस दौरान बहुत ध्यान रखने की जरूरत होती है गरवती हैं तो कुछ उपाई भी कीजे संतान स्पेशल में इसकी जानकारी देना भी बहुत जरूरी है प्रेगनेंट फीमिल के कमरे में भगवान कृष्टन के बाल सुरूप की फोटो या मूर्ती जरूर रखनी चाहेंगे प्रेगनेंसी के दौरान कमरे में बाल गोपाल की फोटो बार बार देखने से गर्वती महिला का मन प्रसंद रहता है और बच्चा भी सुन्दर होता है प्रेगनेंसी के दौरान बच्चे को नेगिटिव एनर्जी से बचाने के लिए कमरे में मोरपंक रखना शुब माना जाता है नेगिटिव एनर्जी से बचने के लिए प्रेगनेंसी के दौरान पूरे घर पर पीले चावलों से छिड़काफ करना चाहिए पीले चावल को मंगल का सूचक माना जाता है ऐसा करने से बच्चे और माँ पर नेगिटिव एनरजी का असार नहीं होता है प्रेगनेंसी के दौरान प्रेगनेंट फीमेल के कमरे में सफेद और हलके रंग का इस्तमाल जादा से जादा करना चाहिए सफेद रंग को सुख सिम्रिद्धी और शांती का प्रतीक माना जाता है हलके रंग से प्रेगनेंट फीमेल के मन में सेहत और अच्छा प्रभाव पढ़ता है जिससे सेहत मन बच्चे का जन्म होता है ऐसी मानेता है कि प्रेगनेंसी की तौरान नेगितिव एनरजी सबसे ज़ादा मा और बच्चे की और आकर्शत होती है इसलिए तांबे अलोहे की चीज़ पास में जरूर रखनी चाहिए ये तो हुई एस्ट्रोलिजी की बात लेकिन जो भी महीला प्रेगनेंट है वो डॉक्टर की सलाज जरूर लेती रहें और महीला के घरवाले उसका खूब ख्याल रखें सिरुफ उपाई ना कीजिए बाकी चीज़े भी ठीक कीजिए घर का महौल भी अच्छा बनाईए आईए बात करते हैं आज की स्पेशल आस्ट्रोटिप की अगर अपने बच्चों का करियर बैटर बनाना है तो बच्चों का माइन स्टेबल रखना जरूर है अपने बच्चों के कमरे में भगवान की तस्वीर जरूर लगाएं ऐसा नहीं है कि सिरफ मंदिर में होने चाहिए बच्चों के अंदर अच्छी एनर्जी, पॉजिटिव एनर्जी, फोकस, सब कुछ होना चाहिए बच्चे के कमरे के नौर्थीस्ट में मा सरस्वती की फोटो या मूर्ती लगा सकते हैं नौर्थीस्ट में ऐसा करने पर बच्चे पर फोकस, एनर्जी स्टॉंग होती है, कांसेंट्रेशन और विजडम भी बढ़ता है फेस्बुक पर रश्मील सिंग ने हमारे साथ अपनी प्राब्लम शेयर की है बेसिकली रश्मील का मन स्टाडीज में नहीं लगता, जिसकी वो पाय जानना चाहती है आज तो सारा टॉपिक ही पढ़ाई से रिलेटिट था और मैंने आपको आस्टो टिब भी वैसे दी फिर भी अगर आपका स्पेशली पढ़ाई में मन नहीं लगता, तो अपने राइट हैंड की लिटल फिंगर में चांदी काप बिना किसी जोड के छला पहन दीजे, आपको आराम आएगा Entertainment की बात हम बाद में करेंगे, पहले आपके कल future की बात करते हैं क्या करें अपनी राशी की एसाब से जानिए, सबसे पहले मेश राशी की बात मेश राशी के लोग ओम हम हनुमते नमह मंतर का जाप करें लग साथ दे रहा है आपका 77% प्रिश्चप राशी के लोग अपनी कमर का ध्यान रखें भाग्य साथ दे रहा हैं आपका 58 percent मिथुन राशी के लोग समे को बरबाद बिलकुल ना करें किस्मत साथ दे रही है आपका 50 percent कर्क राशी के लोग ओम नमस्षिवाय का जाब करें लक्स साथ दे रहा हैं आपका 73 percent सिंग राशी के लोग हारा रुमाल अपने पास रखें लक्सा चाहरा है आपका साथ दे रहा हैं 66% कन्या राशी के लोग थोड़े से चावल जेब में रखें किसमत साथ दे रही है आपका 69% तुला राशी के लोग लाल कपड़े जरूर पहनिए भाग्य साथ दे रहा हैं आपका 67% प्रिश्चिक राशी के लोग बुजर्गों की सेवा जरूर करें लक्साथ दे रहा हैं आपका 70% धनू राशी के लोग किस्मत पर बिलकुल निर्भर ना रहें भाग्य साथ दे रहा हैं आपका 58% मकर राशी के लोग चीनी का दान कीचे लग साथ दे रहा हैं आपका 64% कुम राशी के लोग दोस्तों से वाद विवाद ना करें भागे साथ दे रहा हैं आपका 55% और मीन राशी के लोग पानी को बिलकुल बरबाद ना करें किस्मत साथ दे रही हैं आपका 53% अब हम जानेंगे क्या है आज का पांचवा महा उपाई जो बच्चों से जुड़ा हुआ है क्या बच्चे किसी काम में मन नहीं लगाते आप अपने बच्चे की किताब में मोर मुकुट का चांदा रख दीजे उसके कमरे की नौर्थीस्ट में एक बांसरी लटकाकर बांसरी के उपर ओम नमो भगवते वासु देवाए रॉली और सिंदूर से लिखें बच्चे का पढ़ाई में मन लगने लगेगा